नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि सिपमोल 500 टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है सिपमोल 500 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिपमोल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि सिपमोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए सिपमोल एक ब्रैंड नेम है, सिपमोल टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन पेरा सिटामोल 500 mg होता है, सिपमोल टैबलेट का उप्योग दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है, सिपमोल टैबलेट का उप्योग बुखार होने पर, शरीर की मासपेशियों म दर्द होने पर, सिरदर्द होने पर, दातों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आधी कंडिशन्स में सिप्मोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है। सिप्मोल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। सिप्मोल टैबलेट दर्द और गुखार की एक सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में सिप्मोल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन ज्यादा डोज में सित्मोल टैबलेट को लेने की वज़े से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको सित्मोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। यदि आपको सिपमोल टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशेस या सिपमोल टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं और allergic reaction होने पर तुरंथ medical treatment की आवर्शक्ता होती है अब हम डिसकस करेंगे कि सिपमोल टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है सिपमोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 6 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों को डॉक्तर आधी टैबलेट यानि सिपमोल 250 mg टैबलेट को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सला देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Sipmol 500 mg टेबलेट को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सला देते हैं। कुछ व्यक्तियों को Dr. केवल दर्द या बुखार होने पर ही सिपmol टेबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। सिपमोल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिपमोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिपमोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित यक्तियों में सिपमोल टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है, डॉक्तर की सला के बिना लगातार तीन दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। क्योंकि सिपमोल टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वज़े से, लिवर डैमेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है सिपमोल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी सिपमोल टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम समय के लिए और कम डोज में सिपमोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिपमोल टैबलेट से समबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं